ब्रेक के बाग को स्वागत है त्योहारों की सीजन में किसी भी अप्रे घटना से बचने के लिए जीला प्रशासन अब सक्त हो चुका है सुरक्षा की द्रिश्टी से सबी नियमों की पालना हो इसके लिए सकती अमल में लाई जा रही है यादायात पुलिस के परभारी की समान चड़कों पर ना लगाएं इन चलानों से जहां ब्यपारियों में रोश्टी का बही पैदल चलने बाले लोग खुश नेजर आए तिहारों की सीजन में किसी भी अप्रिय घटना से बशने के लिए जिला प्रशासन अब सत्थ हो चुका है सुरक्षा की द्रिश्टी से सबी नियमों की पालना हो इसके लिए सकती अमल में लाई जा रही है यादायाद पुलिस के प्रभारी की अध्यक्ष्टा में कोटलर नाला लकर बाजार और सरकुलर रोड पर सड़क किनारे खड़े किये गए बहानों का चलान किया गए बहीं जो दुकानदार अपनी दुकाने सड़कों पर लगा रहे थे उन्हें भी हिदायत दी गई की बहीं दुकान का सामान सड़कों पर ना लगाएं इन चलानों से जहां बेपारियों में रोश दिखा बहीं पैदल चलने बाले लोग खुश भी नजर आए अधिक जानकारी देते हुए राकेश कुलेरिया यातायात प्रभारी ने बताया कि उन्हें काफिस में से शिकायते मिल रही थी कि सड़कों के किनारे खड़े बहानों से उन्हें चलने में भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है आज कल क्योंकि त्युहार चल रहे हैं इसलिए बाजारों में लोग भी बाजारों में ज्यादा आते हैं इसलिए उनकी सुभिधाओं को देखते हुए कोटला नाला लकड बाजार और सर्कूलर रोड पर दो पहिया बाहनों के सक्ती से चलान किये गए हैं खोटला नाला से लेके लकड बाजार सर्कूलर रोड इस पर लोगों ने काफी अव्याद पार्किंग कर रखी है अपनी दुखानों के सामें जिससे लोगों को आने जाने में काफी असुभदा पैदा हो रही है तो पैदल लोग चले हुए हैं वो लोगों का भी कहना है कि हम लोग पैदल कहां कैसे चलें तो जिस कारण को उस ध्यान को रखते हुए इस कारण से जो अपने अपनी दुखानों के जामने लोगों आवायाद पार्किंग कर रखी है इस कारण से चलान किये गए हैं लकडव यार जड़ा चौंक और उपको जो भी सरको रोड है यहां प रखते हुए जा त्यहारी दे को ध्यान में रखते हुए इस चीजों का चलान किये गए हैं बिल्कुल जो जिनके ऑफिस हैं वो अपने अपने ऑफिस में अधिकारियों को बोले कि हमें पार्किंग दे और उपर अब्याद पार्किंग नहीं मानिया है